वेलकम टू एकेस राइडर आज हम लोग जा रहे हैं अपना एक छोटी सी राइड नाइट जो डाबा के तरह पे कुछ दोस्तियार है जो प्लानिक किये आई होप दिखाते हैं जो भी है जैसे कि यह है हमारी गाड़ी छोटी है बहुत प्यारी है लिक है यह हमारे कॉळसर भाय जो ड्राइब करने जा रहे और क्या भूलते हैं सावली ठीक है बैठो चलो हम भी यह साइट से बैठते हैं यहाँ पर क्या जग है एक गाड़ी में बैठें यह अम लोग गाड़ी में बैठी है अभी गाड़ी को टन मारी है काउसर भाई और लाइट कम होने के वज़े से यह साव अली भाई देखो पीछे से हाथ दिखा रहे हैं अपने खास खास दोस्तों को भूल के सबके दूसरों के साथ जा रहे हैं अभी रात के बज़ रहे साड़े के आरा और हम लोग अब भी रास्ते में जा रहे हैं बट निकले हैं साड़े नौ बज़े साड़े नौ बजे के बाद भी अब इतना रास्ते में जा मैं ना मतलब जो ट्राफिक है ना बहुत नेश्ट लेबल है मैं आप लोग को दिखाता हूं ट्राफिक की जो हाल है वो दिखा रहा है एक में यह सामने देवा ना बहुत ज्यादा ट्राफिक है दोनों साइड पे य बहुत ही गंदे रोड बहुत गंदे इतने बड़े-बड़े खड़े हैं बहुत प्रॉब्लम होता है चलो अभी देखते हैं कितना टाइम लगे हैं कुछ पता नहीं अभी जहां तक है यह है कि मतलब करीबन करें बारा साड़े-बारा बच जाएंगे आम लोगों पहुशते संडे मॉर्निंग में अम लोगों लोनावला के लिए निकल ला है आई होब कि मतलब जो मेरे को चार बचे निकल ला है तो अभी रात के साड़े-बारा एक तो बच जाएंगे धावी पे खाते-खाते मतलब आज की बहुत ज्यादा हो गया तो मैं एक गंटे का आराम कर सकत हो और देखते हैं और ट्राफिक के वज़े से ना मूड इतना मतलब अपसेट कैसा होता है दिमाग कुछ चलता नहीं क्या करना है क्या नहीं इसके वज़े से बहुत प्रॉब्लम हो रही है और मैं आपको अपना सेटिंग दिखाता हूं मैं मतलब गोप्रो के में लाइट उसके यह स्वते हैं रही है लेकर नहीं बट मेरे फोन ने इतना अच्छा कमाल किया यह मेरा फोन और इस को मैं यहां अप्सों होता है नंतुनरु कोई कोछ बता कारिया अधा जो गाड़ी नहीं सुट भी नहीं हो यह कतर नहीं है बागोम दमत्य संव के कर दोच कई और वहां कि स्वेक्श नावं जो पक Servai इन हमें दोस्त है जो थाविस नाम है कि यह सब के सब है और आइफ नेस्ट जो भी ए डाबे पोच्च वे आपको दिखाता हूं आगे डाबे पे मैं पहुंच के दिखा हूं कि सामने बॉट ट्राफिक है मैं सूट क्या करो रात का टाइम है कुछ हो भी नहीं पा रहा है सूट करने और इसके लिए मैं यह लाइन से डाबा आना इस्टार्ट हो गया यह आ गया डाबा अंदेरा इतना है कुछ दिखनी रहे यहां जेस्ट यहां पर गाड़ी को लगा देते पार्किंग अब भी हम लोग उतर गये और अपनी गाड़ी को यहां पर पार्क कर दिए अब यह बाही लोग भी सब उतर गयें और चलते अंदर और चलते अंदर यह डाबे के अंदर इंट्री कि शाली मारे हाद बनाया अच्छा है यह बारीश के डाय में इसके लिए मतलब उपर साइट चालू होगा कि नहीं नहीं वालू और देखते हैं उपर साइट कि यह सुरुवात हो गया जाबे फे सबसे पहला यह पापड़ के दो लोग पापड़ खाना इस्टार्ट ताविस दर नहीं लग रहे हैं अकरम भाई आपको ना ढावा बहुत बारी पढ़ गया हाँ वह ट्राफिक होगी ना रात के करीबं बारा साड़े बारा हो रहे हैं साड़े नौ पुझे निकले तुम लेके आए वह क्या पूरा दो भाई आने के बाद में आज सिकाइत होत और सबसे पहले दो दो बाई लोग ना इतने बुक्कड है कि पहले सुरू देखो यह ताविस भाई और यह अपने अबली बाई यह दो रहों बहुत बड़े बुक्कड है बाई बोले फुल पैसा उसूल लसन ज्यादा काते समझ जोब किसली ज्यादा काते अब यह आग scenario का इस तारटर कि यह सब अपने अपने स्टटर में लग गया है मैं अब हम अब theta मगाया मैं मतलब जिन बजरे करीक शरी और पारिष बहुत ज्यादा यह बारिषी जो इस सय डाले पहुत ज्यादा और हम लोग अब निकलते निकलते करीब वे जो से डाइब होगा यह देखो सब इंजॉयमेंट कर रहे हैं सब के थाली में खतम हो रहा है अब यह देखो हाते पिते हैस कर रहे है हमारे कॉसर भाई जिनको तो यह मलाई बहुत पसंद है बाई प्रीजन यह गुट का इस्ता काते इनको सिफ मलाई चलता है अब लोग बहुत इंजॉयमेंट कर रहे हैं और रात के इसाब से बताब भी क्या है घर पे भी जाके सोना इसलिए थोड़ा जाकते अच्छा है ना यार तो अभी इंजॉयमे यह लास में यार जो इस्प्राइड और निब्बू और इसके अंदल जलजीरा बहुत हाड है और लास्ट लास्ट यह है पेट को दमस्त रखे गाए यार अब भी जैसे कि हम लोग निकल रहे हैं डाबे से रात के बज रहे हैं कि रात के बज रहे हैं दो और यह देगो यह बच्चे लोग मतलब यह बच्चे लोग देगो रात के दो बजे मतलब काफी अच्छा है और काफी अच्छा लग अभी जैसे कि हो गया हम लोगा खाना पानी खत्म तो आप भी हम लोग चल रहे हैं घर के तरफ और करीबन रास के बज रहे दो और अम लोगों घर पॉस्टे पॉस्टे करीबन लगेगा डाइस से तीन साड़े तीन के लगपक लगेगा सुबा में मेर जाना है और राइट का मेरा हिसाब किताब बैट नहीं रहे कि काफी मतलब टाइम भी हो गया और दूसरी बाद प्लस पॉइंट के आए कि जैसे ताइम के इसाब से अगर सुबा में बारिस हो गई तो मैं राइट पे भी नहीं जा पाऊंगा तो चलते हैं अभी घर के तो हम लोगों को दो घंटा सम्तिंग जाएगा घर पॉश्चे और फिट चार बज़े राइट पे सुबा जाना ही है और अब दोस्तियां से जो कंफरम हुआ वो बोले कि नहीं बाई सुबा राइट पे चलना है तो आई होप हम लोग जल से जल घर पे पहुंच के यह आदम को मतलब क्या था कुछ चाहिए था तो मैंने इसके लिए सीता फल क्रीम लिया क्योंकि रात में अब भी घर पे जाने के बाद यह उठेगा और उठते साथ सीधा बुलेगा डेडू क्या लाए तो इसके लिए मैं सीता फल क्रीम ले आया तो एक नए आट्रम अज़े हमें भाद भाद तो कि पाह प्ता अटाक करता हा स्केभी मॉठी हमले झाहरे हैं काली में बेचने अब भी बज गये चार और अमनों को काफी लेट हो गया डापिज से गर रात गया ते अभी जैसे कि इतना फर्स टाइम इतना लेट डापिज से आ रहे यार रात की चार बज रहे मतलब इतनी ट्राफिक के हो जैसे ना कुछ बोल नहीं पा रहे थे कि बहुत ज्यादा तो अब भी बी अमनों घर पर नहीं पहुंचे रहे और पांच दस प्रेंड में तो आई होब घर पर पहुंच जाएंगे एक बाइस साब देओ इतर गहे और यह जहा रहे तो चलें घर के तरह थेंक यू फॉर वाचिंग एक एस राइडर